यूपी विदान सभा का बजट सत्र गुरुवार से शुरूख होने जा रहा है और आज तो पहर विदान भवन परिसर में साड़े बारा बज़े बजट सत्र को लेकर सरवदले जो बैठक है वो बुलाई गई है इस बैठक की अध्यक्षता विदान सभा अध्यक्षा हरदे नारायन दिक्षित करेंगे और इस बैठक में नेता सदन सीम योगी संसद्यकारे मंतरी नेता प्रति पक्ष समेत काई विपक्षी दलों के नेता शामिल होंगे बैठक में विदान सभा अध्यक्षा और सीम योगी सभी दलों से इस बात की अपील करेंगे कि विदान सभा क जो कार्यवाही है वो सुचारू ढंक से चल सके सरदली बैठक से पहले कार्यमंतरणा बैठक की जाएगी तो इस बैठक में कई मुदों को लेकर जड़ जाओगी तो साथ ही ये भी अपील होगी कि जो सदन की कार्यवाही है वो सुचारू रूप से ठंग से चल पाए और ऐसे में ये अपील इन तमाम पार्टियों से सेम योगी तरफ से की जाएगी तो बता दें कि यूपी वधान सबा का बजट सत्र गुरुवार से शुरू हो रहा है और उसे ठीक पहले जो तमाम तयारियां है सदन की कारेवाही को लेकर की जा रही है और आज इसी कड़ी में तो पहर वधान परिसर में साड़े बारा बज़े के करीब बजट सत्र को लेकर सरदलि बैठेक बुलाए गए है जिस मेंना सर्प सरकार के बुलाए कर तमाम जो विरोदी नल के नेता हैं वो भी इसमें शामिल होंगे तो अस बैठेक के अध्यक्षता वधासभा के अध्यक्ष हिरदे नराइण दिख्षित करेंगे इस बैठेक में नेता सदन सेम योगी संसत्य कार्यمن्त्री नेता प्रतिपक्ष समेत अन्य विपक्षी दलो की जो नेता हैं वो शामिल होंगे जिनसे ये अपील की जाएगी कि जो सदन की कार्यवाई उसको बादित ना किया जाएव वो बहस के भेट ना चड़े सुचारू ढंग से जो है सदन की कारेबाही चले इसको लेकर अपील इन तमाम लोगों से की जाएगी तो बैटिक मेधान सबाद द्यक्षर सिम्योगी सभी दलोग से इस पर अपील करते हुए नजर आएंगे